नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और स्वागत है आप सभी का MAHARSHI STUDY में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रश्नावली वन पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर वन के बारे में। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या दिया है कि सिद्ध कीजिए कि अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, इसे हमें सिद्ध करना है कि अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो देखिए सबसे पहले इसको हम इसके विपरीत मानेंगे। कैसे मानेंगे कि लिखेंगे माना माना अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। ठीक है, परिमेय संख्या है। ठीक है, इतना हमने मान लिया। अब उसके बाद से हम कैसे लिखेंगे कि इसको लिखेंगे परिमेय संख्या के रूप में लिखेंगे, तो ये लिखेंगे अंडर रूट पाँच और इसके बराबर में लिखेंगे p अपान में q। p अपान में q लिखिए, चाहे a अपान में b लिख दीजिए या r अपान में s लिख दीजिए, इस तरह से कुछ भी आप यहाँ पर अपान के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, देखिए ये परिमेय संख्या का कुछ रूल होता है। इसमें रूल क्या होता है कि q कभी भी जीरो नहीं होगा। ठीक है, ये जो q है यहाँ पर कभी भी जीरो नहीं हो सकता अगर वो परिमेय है तब। तथा दूसरा हमारा क्या होता है कि यह सअभाज्य होता है। ठीक है, सअभाज्य होता है। ठीक है, जो परिमेय संख्या है वो सअभाज्य होता है। देखिए सअभाज्य का मतलब क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए पच्चीस है और ये चार है। ठीक है, तो इसको हम एक बार में काट सकते हैं, मतलब कि किसी भी एक अंक से इन दोनों को हमें काट देना है। ठीक है, तो अगर हम एक से मान लीजिए हम एक से क्या इन दोनों काट सकते हैं, एक से हम इन दोनों को काट सकते हैं, पच्चीस का नाम पच्चीस और चार का नाम चार, मतलब कि एक जो ऐसा अंक है कि इन दोनों को विभाजित कर सकता है, तो ये सअभाज्य है। इसी तरह से आप कोई दूसरा क्वेश्चन ले लीजिए, जैसे कि मान लीजिए चौबीस ले लेते हैं और सिक्स ले लेते हैं। ठीक है, तो इन दोनों को हम क्या काट सकते हैं, एक संख्या से काट सकते हैं, एक से हम काट सकते हैं, लेकिन इसे हम दो से भी काट सकते हैं, दो तीन छः और बारह दूना चौबीस, इसे हम दो से भी काट सकते हैं। तो हमारा सहभाज्य का रूल क्या होता है कि किसी एक ही संख्या से कटना चाहिए, लेकिन ये जो अंक आ रहा है ये तो दो संख्या से कट जा रहा है, मतलब कि चौबीस और सिक्स ये हमारा सहभाज्य नहीं है। ठीक है, तो सहभाज्य का सीधा सीधा आप मतलब समझ लीजिए कि ये केवल एक से ही कटना चाहिए, एक के अलावा किसी अंक से भी अगर विभाजित हो रहा है तो वो संख्या हमारा सहअभाज्य नहीं होगा। अगर सहअभाज्य नहीं होगा तो वो परिमेय संख्या नहीं होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर फिर से समझ लीजिए कि परिमेय संख्या तभी होगा जब कोई संख्या सअभाज्य होगा, ठीक है। तो यहाँ जैसे पच्चीस है और चौबीस है, तो ये एक से विभाजित हो जा रहा है पूरा पूरा, तो ये हमारा सअभाज्य है। लेकिन ये वाला जो चौबीस और सिक्स है, ये एक से तो विभाजित हो रहा है, लेकिन इसके साथ में दो से भी विभाजित हो रहा है, तो इसलिए ये हमारा चौबीस और सिक्स ये सअभाज्य नहीं है, ठीक है। अब देखिए अब इसको हम कैसे हल करेंगे। देखिए आप इस क्वेश्चन को कुछ इस तरह समझिए, आपको बेहतर समझ में आ जाए आ जाएगा, ठीक है। देखिए मान लीजिए कि आपका कोई फ्रेंड है, ठीक है, और वो कोई गलती कर दिया है, ठीक है, मतलब कि वो दोषी हो गया है, और ये बात आपको मालूम है कि मेरा फ्रेंड जो है वो दोषी है, लेकिन आप क्या करेंगे, फ्रेंड के नाते आप सोचेंगे कि उसे हम प्रॉब्लम से बाहर निकाल दें, ठीक है। तो यही वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगाइए। मान लीजिए अंडर रूट फाइव ये अपरिमेय है और ये आपको मालूम है कि हाँ ये अपरिमेय है, लेकिन आप क्या प्रयास कर रहे हैं, आप यही प्रयास करेंगे कि हम अंडर रूट फाइव को इसको सही कर दें, मतलब कि परिमेय में कैसे करें कि ये बदल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने इसको मान लिया है कि अंडर रूट पाँच जो है एक परिमेय है, जो मेरा फ्रेंड है वो सत्य है, यहाँ पर झूठ नहीं है, ये हमने मान कर लिखा है, ठीक है। अब जब हमने लिखा है ये अंडर रूट फाइव को, हमने अंडर रूट फाइव को और पी अपन क्यू को जब आमने सामने लिखा है, हम तो जानते हैं कि ये हमारा परिमेय है और ये हमारा अपरिमेय है, मतलब कि ये ये सही है और ये गलत है। तो जब हमने इन दोनों को सामने सामने रखा तो हमारा जो फ्रेंड है अंडर रूट फाइव है, ये गलत साबित हो रहा था, ठीक है। तो जब गलत साबित हो रहा था तो हमने क्या दिमाग लगाया, हमने कहा कि हमें ये मंजूर नहीं है, हम इसका वर्ग करेंगे, उसके बाद से देखा जाएगा कौन गलत है और कौन सही है, ठीक है। तो देखिए हम इसको हम वर्ग कर देते हैं, तो लिखेंगे कि दोनों पक्षों में दोनों पक्षों में वर्ग करने पर, ठीक है, इतना लिख दिया। अब इसका हम वर्ग कर लेते हैं, तो अंडर रूट फाइव का स्क्वायर बराबर में पी अपान में क्यू का स्क्वायर। तो इन दोनों के जब हम स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट जब फाइव है, जब इसका स्क्वायर करेंगे मतलब कि अंडर रूट पाँच गुणे में अंडर रूट पाँच जब करते हैं तो हमें केवल पाँच प्राप्त होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या मिल गया, पाँच मिल गया, और ये क्या हुआ, पी स्क्वायर अपान में क्यू स्क्वायर, ठीक है। तो ये देखिए ये स्क्वायर में हो गया है तो भी ये परिमेय संख्या ही है, और यहाँ पर हमारा जो फ्रेंड है ये भी परिमेय संख्या के रूप में बदल गया है, ठीक है। अब यहाँ पर दोनों परिमेय संख्या है, लेकिन अब जो आपके फ्रेंड का जो दुश्मन था उसको मंजूर नहीं है, वो कह रहा है कि हम इसको विभाजित करेंगे, ठीक है। देखिए कैसे विभाजित करेगा। मान लीजिए Q को हम यहाँ पर भाग कर रहा है, इसको हम इधर करेंगे तो ये गुणा करने लगेगा, तो ये हो जाएगा फाइव क्यू स्क्वायर बराबर में क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा क्यू स्क्वायर बराबर क्या आएगा, ये पी स्क्वायर अपान में फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पाँच जो है ये पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, तो इसको लिखेंगे कि फाइव पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, ठीक है, कर रहा है, ठीक है, ये हो गया। तो अब देखिए, अब जब पी स्क्वायर को पाँच विभाजित कर रहा है तो पी को भी लिखेंगे तथा पी को भी पाँच विभाजित करेगा, ठीक है। ये देखिए ये कैसे आ गया, देखिए हमारा बुक में भी दिया है, मैं आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारा प्रमेय जो वन पॉइंट थ्री क्या दिया है कि मान लीजिए P एक अभाज्य संख्या है, ठीक है। यदि P ए स्क्वायर को विभाजित करता है, अगर P ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो P ए को भी विभाजित करेगा। हमारा जो क्वेश्चन में दिया है ये P की जगह पे क्या दिया, पाँच दिया है, तो क्या कह रहा है कि पाँच ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो पाँच ए को भी विभाजित करेगा, ठीक है। यही हम वहाँ पर हमने यूज किया है इसी प्रमेय का, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने वही चीज़ लिखा है, ठीक है। अब देखिए, अब इसको हम क्या करेंगे, ये तो हमारा पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है। अब हम क्या करेंगे कि हम देखेंगे कि क्या क्यू स्क्वायर को भी पाँच विभाजित कर सकता है। तो इसको इसके लिए हम क्या मानेंगे, इसके लिए मानेंगे कि अतः P बराबर हम लिख सकते हैं फाइव सी, ठीक है। P बराबर हम फाइव सी लिख सकते हैं। क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमें क्यू स्क्वायर को चेक करना है क्या ये पाँच से विभाजित है या नहीं है, ठीक है। तो क्यू स्क्वायर को हमें चेक करने के लिए हम P बराबर पाँच सी मानेंगे। देखिए यहाँ पर पाँच कैसे आया, क्योंकि हम अंडर रूट पाँच को देख रहे हैं, अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है, इसीलिए हमने पाँच माना है। अगर यहाँ अंडर रूट पाँच की जगह कोई और संख्या दिया होता, मान लीजिए सात दिया होता, तो हम यहाँ पर सात लिखते, ठीक है। तो चलिए अब आगे कर लेते हैं इसको। तो देखिए इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक, ठीक है। अब P का मान इसी समीकरण में हम रखेंगे तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर बराबर में फाइव सी का स्क्वायर, क्योंकि पी के स्थान पर रखेंगे तो पी स्क्वायर में है तो फाइव सी का स्क्वायर हो गया, ठीक है, और अपान में फाइव है, इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे कि क्यू स्क्वायर और इसका हम वर्ग करेंगे तो हो जाएगा पच्चीस और सी स्क्वायर और अपान में पाँच, ठीक है। अब पाँच से इसको हम काट देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, क्यू स्क्वायर बराबर में पाँच सी का स्क्वायर, ठीक है। और पाँच को हम इधर हम भाग कर देंगे तो क्यू स्क्वायर अपान में पाँच बराबर में सी स्क्वायर, ठीक है। तो ये देखिए इसको भी तो हम इसी प्रकार से लिख सकते हैं, क्योंकि जब हमारा क्यू क्यू स्क्वायर बराबर में आया था पी स्क्वायर अपान में फाइव, तो हमने लिखा था कि पाँच पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तथा पी को भी विभाजित कर रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए क्यू स्क्वायर को भी पाँच विभाजित कर रहा है, तो इसको भी तो हम लिखेंगे कि पाँच क्यू स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, ठीक है, कर रहा है, तो पाँच क्यू को भी क्यू को भी विभाजित करेगा, ठीक है, इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें देखिए इसको हम मान लेंगे समीकरण। देखिए अब हमारा जो आंसर आएगा वो समीकरण एक और दो से ही आएगा, ठीक है। देखिए मैं आपको पहले ये याद दिला देता हूँ कि परिमेय संख्या कब होगा। परिमेय संख्या ये तभी, कोई भी संख्या परिमेय संख्या तब होगा जब हमारा जो अंक होगा वो सह अभाज्य होगा, और सह अभाज्य होने के लिए एक से विभाजित उसे होना पड़ेगा। एक के अलावा और किसी भी अंक से अगर विभाजित हो रहा है तो वो हमारा सहअभाज्य नहीं है, अगर सहअभाज्य नहीं है तो वो परिमेय संख्या नहीं हो सकती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए क्या ये पी स्क्वायर एक से विभाजित हो रहा है, पाँच से विभाजित हो रहा है, तो ये तो हमारा सहअभाज्य नहीं है। तो जब सहअभाज्य नहीं है तो हमारा ये परिमेय संख्या भी नहीं होगा। और ये दूसरा समीकरण देखिए, क्या ये एक से विभाजित हो रहा है? नहीं हो रहा है। पाँच से विभाजित हो रहा है, तो क्या ये सहअभाज्य होगा? नहीं होगा। तो ये हमारा, ये भी हमारा परिमेय संख्या नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए इसके हम कंक्लूजन में क्या लिखेंगे, तो देखिए इसको लिखेंगे कि अतः अतः ए और सॉरी क्यू और P में जो कम से कम वैल्यू आई है, लिखेंगे कि Q और P में कम से कम उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ गुणनखंड गुणनखंड पाँच है। ठीक है, ये पाँच है। तो यहाँ पर पाँच के यहाँ पर आना क्या चाहिए था, यहाँ पर अगर एक आता, ठीक है, अगर एक आता तब तो हमारा परिमेय संख्या के रूप में हो जाता, लेकिन क्या आ रहा है हमारा पाँच आ जा रहा है, तो इसलिए ये अपरिमेय है। फिर लिखेंगे कि यह इसलिए इसलिए यह तथ्य, लिखेंगे क्या कि इसलिए यह इस तथ्य तथ्य का विरोधा विरोधाभास प्राप्त होता है होता है कि कि ए और सॉरी क्यू और पी का उभय उभयनिष्ठ गुणनखंड गुणनखंड एक एक के अतिरिक्त अतिरिक्त कोई नहीं है, कोई नहीं है। ठीक है, ये मतलब कह रहा है कि इसलिए यह गलत साबित हो जा रहा है कि एक के अतिरिक्त यह इसका कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पाँच आ जा रहा है और आना क्या चाहिए था, एक आना चाहिए था, लेकिन आ जा रहा है हमारा पाँच, तो इसलिए यह अपरिमेय संख्या है। तो लिखेंगे लिखेंगे कि अतः हमें यह निष्कर्ष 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 मिला कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, संख्या है, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।